Hello friends, welcome back to my channel. दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं अपने बच्चों के बारे में। किन्हीं का कमेंट आया था कि मैम मेरा बेबी जो है वो 5 मंथ्स का है, मतलब 5 महीने का है, तो क्या हम अपने बच्चे को गुनगुने पानी से नहला सकते हैं? तो बिल्कुल नहला सकते हैं। मैंने एक वीडियो बनाया था कि हमें अपने बच्चे को गुनगुने पानी से क्यों नहलाना चाहिए, तो इसी पे कमेंट आया था कि मैम मेरा बच्चा 5 महीने का है तो मैं क्या हम उसे भी हम लोग गुनगुने पानी से नहला सकते हैं। तो दोस्तों आज के वीडियो में हम लोग इसी पे बात करेंगे कि कब तक हम अपने बच्चे को गुनगुने पानी से नहला सकते हैं। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe जरूर कर ले, साथ में बेल आइकन को भी हिट कर ले ताकि मेरे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों होता क्या है, जब भी कोई बेबी पैदा होता है तो देखेंगे कि बच्चा जो को अगर आप वैसे तो सर्दी के मौसम में जब बेबी पैदा होता है या फिर बेबी छोटा रहता है, सर्दी आ जाती है तो गुनगुने पानी से ही हम लोग नहाते हैं, बेबी को भी नहलाते हैं। सर्दी में तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जब गर्मी होती है ना तो हम लोग थोड़ा सा इग्नोर कर देते हैं, थोड़ा सा छोड़ते हैं, गर्मी आ गया है तो छोड़ो, कौन पानी को गर्म करता है, ठंडे पानी से ही नहला देते हैं, बच्चा ठंडा हो जाएगा। ऐसा बिल्कुल भी आपको नहीं करना है। बच्चा चाहे कितना भी छोटा हो, कितना भी बड़ा हो, 1 साल का हो, 2 साल का हो, 2.5 साल का हो, आपको हल्के गुनगुने पानी से आपको अपने बच्चे को नहलाना चाहिए। गुनगुना इतना होना चाहिए, मतलब जितना आपका जो है बेबी सह सके। आप बच्चे को जब भी नहलाते हैं एक बार अपना फिंगर उसमें ज़रूर टिप करके देख लें कि फिंगर जो है वो पानी कितना गर्म है। ज़्यादा गर्म आपको नहीं करना है, हल्का गुनगुना पानी रखना है, मतलब पानी का जो ठंडापन है वो बिल्कुल ख़त्म कर देना है। तो उस पानी से आप अपने बच्चे को नहला सकते हैं। लेकिन अब सवाल है कि कब तक नहला सकते हैं बच्चे को, कितने साल तक बच्चे को नहला सकते हैं। तो देखिए बच्चा ये आप पे डिपेंड करता है कि आप बच्चे को कब तक नहलाना चाहते हैं गुनगुने पानी से। जैसे मैं तो अब तक अपनी बच्ची को गुनगुने पानी से नहलाती हूँ, वो 5 साल की होने वाली है, लेकिन जब भी वो नहाने जाती है तो वो गुनगुना पानी ही मांगती है, मतलब गर्म पानी ही मांगती है। तो ये आप पे डिपेंड करता है कि बच्चे की आदत कैसी है, वही आप पे डिपेंड करता है। देखिए आपका बच्चा अगर नहाते समय बहुत सारा बच्चा जो है वो काफ़ी रोता है, बहुत नखरा करता है। तो अगर आपका बच्चा नॉर्मल वाटर से आप नहा रहे हैं, बच्चा 3 साल का 4 साल का हो गया है, नॉर्मल वाटर से नहला रहे हैं, बच्चा रो रहा है उस टाइम पे, तो ज़रूर बच्चे को ठंड लग रही है। तो कोशिश करें कि बच्चा अगर रो रहा है तो उसे थोड़ा हल्का गुनगुना पानी से नहला कर देखें। अगर बच्चा नहीं रोता है तो उसे हल्का गुनगुना पानी से नहला सकते हैं। तो ऐसे जनरली देखा जाए तो मैं 2 से 3 साल तक आपको अपने बच्चे को हल्के गुनगुने पानी से ज़रूर नहलाना चाहिए। उसके बाद आपकी मर्जी है, आप नहला चाहते हैं तो नहला सकते हैं या फिर आप नॉर्मल वाटर से भी नहला सकते हैं, डिपेंड करता है। अगर आपका बच्चा 3 साल का हो गया और स्कूल जाने लगा है तो देखिएगा बच्चे को अगर आप सुबह सुबह स्कूल में भेजते हैं, मॉर्निंग के टाइम पे 6-7 बजे स्कूल बच्चे का जाता है, तो उस टाइम पे पानी जो होता है वो ठंडा रहता है। तो अगर सुबह सुबह बच्चे को नहलाना, बच्चा जो है नहाना नहीं चाहता क्योंकि ठंड लगती है, तो उस टाइम पे अगर बच्चे को आप नहलाते हैं गर्मी के दिनों में सुबह मॉर्निंग के टाइम पे, तो आप बच्चे को हल्का गुनगुना पानी दे दें, तो उस टाइम पे बच्चे को नहलाएंगे तो बच्चे को काफ़ी फ़ायदा पहुंचाता है। और वैसे भी जैसे देखेंगे कि गुनगुना पानी जो होता है वो शरीर के लिए काफ़ी अच्छा होता है। कहीं पे भी चोट लगती है, कहीं सूज जाता है, तो हम लोग उसे क्या करते हैं, हल्के गुनगुने पानी से सेकते हैं तो वो ठीक हो जाता है। तो शरीर के लिए जो होता है वो गुनगुना पानी जो है वो अच्छा ही होता है। तो सुबह के टाइम अगर आपका बच्चा नहाता है गर्मी के दिनों में तो आप उसे हल्के गुनगुने पानी से नहला सकते हैं। लेकिन अगर बच्चा आपका लेट से नहाता है, जैसे 9 बजे 10 बजे नहाता है, तो उस टाइम पे क्या होता है, पानी जो है वो गुनगुना मतलब हल्का गर्म हो जाता है। अगर आप टैंक का पानी, अब ये डिपेंड करता है कि आप कौन सा पानी यूज करते हैं, हैंडपम्प का पानी यूज़ करते हैं या फिर कुएं का पानी यूज़ करते हैं या फिर टैंक का पानी यूज़ करते हैं। क्योंकि अगर टैंक का पानी एक बार आप भर लिए तो वो जैसे जैसे दिन चढ़ता है वैसे वैसे पानी जो है वो गर्म हो जाता है। तो ऑटोमेटिक आप 10-11 बजे तक बच्चे को नहलाते हैं तो पानी जो है वो गर्म गिरेगा, तो उससे आप डायरेक्ट टैंक वाटर से भी बच्चे को नहला सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन आप उसी टैंक के पानी को से अगर आप सुबह यूज करते हैं तो क्या होता है, वो ठंडा लगता है, तो उस समय बच्चे को गुनगुना कर सकते हैं। लेकिन अगर आप बच्चे को हैंडपम्प के पानी से नहलाते हैं या फिर कुएं के पानी से डायरेक्ट निकाल के नहलाते हैं तो वो पानी जो होता है वो काफ़ी ठंडा होता है, वो ग्राउंड वाटर होता है। तो अगर आप किसी भी टाइम पे छोटे बच्चे को अगर चापाकल के पानी से नहलाएंगे या फिर कुएँ के पानी से नहलाएंगे तो बच्चा रोएगा ही रोएगा। तो अगर ऐसे में आप कुएँ का पानी यूज करते हैं या फिर चापाकल का पानी यूज करते हैं, तो जब भी आप अपने बच्चे को नहलाते हैं या मॉर्निंग के टाइम पे या फिर थोड़ा लेट से नहलाते हैं 10 बजे 11 बजे, तो आपको पानी को हल्का गुनगुना ज़रूर कर लेना चाहिए, इतना जितना कि बच्चे का जो है वो शरीर सह सके। तो दोस्तों ये था एक छोटा सा डिस्कशन कि हमें अपने बच्चे को कब तक मतलब गुनगुने पानी से नहलाना चाहिए। तो मैं तो बोलूँगी मेरी बच्ची अभी तक 5 साल की हो गई है तो गुनगुने पानी से ही मैं उसको नहलाती हूँ। अगर सुबह का टाइम होता है मतलब 6 बजे 7 बजे, तो हल्का गुनगुना करके ही उसको नहलाती हूँ। तो या जो है वो मतलब उसको गर्म पानी से नहाने की अगर उसको आदत है वो तो गर्म पानी ही मांगेगा। अगर बच्चा नॉर्मल वाटर से नहा लेता है, 4-5 साल का हो गया है, नॉर्मल वाटर से नहा लेता है तो कोई दिक्कत नहीं है, आप नॉर्मल वाटर से भी बच्चे को नहला सकते हैं। लेकिन अगर आपका बच्चा छोटा है, यानी 5 महीने का है, 6 महीने का है, 1 साल का है, 2 साल का है, तो कभी भी आप जब भी बच्चे को नहलाते हैं तो हल्के गुनगुने पानी से ही नहलाएं। उसमें क्या होता है, बच्चे को वो नहाते समय कभी भी नहीं रोता है। और बच्चा छोटा है, 1.5 साल का है, 2 साल का है, 2.5 साल का है, तो आप हल्के गुनगुने पानी से बच्चे को नहला सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और बच्चा जो है नहाना वो काफ़ी इंजॉय करेगा, नहीं तो बच्चा जो है नहाते समय काफ़ी कोई कोई बच्चा जो है काफ़ी रोता है। तो दोस्तों ये था एक छोटा सा वीडियो। तो आशा करते हैं कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe जरूर कर ले। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक आप अपना और अपने बेबी का ध्यान जरूर रखें।